उपेंद्र यादप, मदेशको राजनेती मा कुनेई समय एक लोटी राज गर्नेर सत्ता भोग मा किर्ती मानिने कायम गर्ने पात्र, तर एती बेला पुर्भा प्रधान मंत्रिलाई समेत आफनो कनिष्ट बनावन सक्ने उपेंद्र राजनेतिक जिबन को कठीन मोड मा पुग तर उनी पार्टी बिभाजन लाए लोभी पापी को हतकंडार और लाप को हिसाब भनी रहे कैशन। जनालाई लियेरा पार्टी बिभाजन गरायेका अशोक राईले उपेंद्र लाई स्वेच्छा चारी रभ्यक्ति बादना रमाउने नेता भनी रहे काशन। बैचारिक मद भेद भन्दा पनी उपेंद्र को हुकुमी सैली का कारण पार्टी फुटे को राईको दाबी छा। अशन तुष्टी अंतर विरोध बड़ायेरा पार्टी माँ चाहिं रही रहन। तो रामरोपनी हुदे ना, रामरोपनी देखिन दे ना, बरु अलग भायरा प्रितिकर सम्मन्दा, शु सम्मन्दा, हार दिकता, बचाई रहनुचे बेशुन्चा, यके ठमा बशर, विबाद, बहर्ष, गर्ने, अब चाहिं त्यो खालको असन तुष्टी रुपालने इस प्रधान मंत्री प्रचन रसंग चलफल पची सरकार लाई दिये को समर्थन कायम रहने दावी पनी गरे। उजागर गरी दिये का थिये। मुख्यमंत्री सरुष्गुमार याद अपले के गरलान यो गंभीर प्रश्ण चाहिं तरह एमाले ले भने आफनो पाठी को नेत्रितो मा सरकार बनने बताई रहे को चाहिं एता मावबादी केंद्रा ले भने ब्रष्टा सार बढ़े पची सरकार बाट बाहिरे को प्रतिक सरकार बाट एमाले मावबादी केंद्रा बाहिरिये पनी मुख्यमंत्री याद भने सरकार बिस्तार मा लागे काछन। पनी जशपा सत्ता को बिभाजन मा परेरब फुटे को मा संका छइन। तरा उपेंद्रले पाटी फुटलाई पुष्टि गरने आधार दिये रा जशपा को बिचार सिद्धान तलाई बाहिर लियाऊ नहीं सके को देखिन्न। पाटी बिभाजन को कारन उपेंद्रले सत्त समेकरन फेरना खेलना थालेको भूमिकालाई नेई कारक बनावना खोजी एको छा जुन भास्षे काटनेगरी उपेंद्राले प्रस्ट पार्नस्ष केका छाई नन।